नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्ण मोहन एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel पर सब बच्चों का स्वागत करता हूं। बच्चा, जैसा कि आपको पता होगा कि अभी फीमेल का जो रिज़ल्ट आया है उसमें कितनी बहनें नाराज़ हैं, कितनी बहनों को दुख है, कितने सारे मैसेजेज आए कि सर मेरा पेपर पास हो गया, सर मेरा पेपर पास हुआ, लेकिन उसके साथ के साथ में उतने ही मैसेज उन बहनों के भी आ रहे थे या फिर उन भाइयों के भी आ रहे थे जो कह रहे थे सर मेरी सिस्टर का इतना मार्क्स बनता है, सेवेंटी मार्क्स बनता है, सिक्सटी एट मार्क्स बनता है, लेकिन सिक्सटी सेवन मार्क्स बनता है, लेकिन फिर भी उसका लिस्ट में नाम नहीं आया। ठीक है, मरने को दिल करता है, सुसाइड करने को दिल करता है। भाई सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, ये कोई इतना बड़ा जीवन का पेपर नहीं है कि भी जो आपके जीवन को तय करेगा। एक कांस्टेबल का पेपर है। हाँ, ये ठीक है कि आपका ने लक्ष्य बना था, जी तोड़ मेहनत किया था और HSSC के गलत तरीके के द्वारा किए गए नॉर्मलाइजेशन के कारण आपको दुख हुआ और आप परेशान हैं, तो ऐसे ऐसे विचार आ, आ जाने लाजमी है। लेकिन बात यही नहीं रुकेगी बच्चा, आज आपके मरने से कोई काम तो ये मतलब इलाज थोड़ी ना हो जाएगा। कोई भी चीज़ ठीक होगी तब जब हम उसके खिलाफ लड़ेंगे। अब HSSC कांस्टेबल में जो ये नॉर्मलाइजेशन हुआ है ना, तो इसमें कोई ये बताएगा कि भी आपका कितना, किस बेसिस पे आपका ये रखा गया है नॉर्मलाइजेशन, कितने मार्क्स आपके कम किए गए हैं, कितने पर कट ऑफ लगा है, किस कैटेगरी में कितने कम हुए, किस में कितने बढ़े हैं। अब ये तो सीधा सीधा क्या है, एक भ्रष्टाचार है भाई। HSSC अपने अनुसार किसी भी बच्चे के नंबर को बढ़ा दे, घटा दे, पैसे ले देकर क्या क्या मतलब कि क्या प्रूफ है आपके पास कि भी किसके नंबर कितने बढ़े हैं। दूसरा, जो ऑब्जेक्शन बच्चों ने लगा था ना उसका कोई रिवाइज्ड किया है, सबसे बड़ा गलती। भाई आपको बताना तो चाहिए ना कि भी हमने इन इन क्वेश्चनों को ठीक माना, इन इन क्वेश्चनों को गलत माना है। मतलब भगवान हो गए क्या आप लोग? मतलब जो करोगे वही वैसा ही हमारे को सहन करना पड़ेगा। आज आपकी, आपके तरीकों की वजह से हजारों बच्चियां सुसाइड, सुसाइडल टेंडेंसी में हैं, मानसिक रूप से वो पीड़ित हैं। क्या उन, उनको आप नहीं समझ पा रहे हैं? आपका काम युवाओं को रोजगार देना है, ना कि युवाओं को परेशान करना, उनको मानसिक रूप से दुखी करना। और मैं आपको पहले ही बता रहा हूं, क्योंकि आप लोगों को मजाक लगता है। अभी मैंने दो दिन पहले और उससे चार पाँच दिन पहले एसआई के मामले में भी वीडियो बना था कि भी एसआई का पेपर आपका दोबारा से होना चाहिए, नहीं तो इसी में जो अब आप अब ये कह रहे हैं ना कि भी बहुत सारे बच्चों का पेपर अच्छा नहीं हुआ इसलिए दोबारा की डिमांड कर रहे हैं। तुम्हारा बता देंगे अभी जब रिजल्ट आएगा नॉर्मलाइजेशन का, फिर तुम लोग चिल्लाओगे कि सर पेपर ये हो गया, नॉर्मलाइजेशन वो हो गया, ये हो गया। आपको अभी समझ नहीं आ रहा है।
जब आपके पिचहत्तर नंबर आएँगे ना और उसके बाद भी आपका फिजिकल के लिए कॉल भी नहीं आएगा, तब आपको पता लगेगा एक्चुअल सिचुएशंस का। इसलिए अगर आप अन्याय को सहन करोगे, गलत तरीकों को सहन करोगे, जो HSSC के द्वारा गलत तरीके आपके द्वारा मतलब कि यूज किए जाते हैं, अगर आप अपने लालच में एक बार उसको सहन कर लोगे ना, तो कभी ना कभी वो जो तरीका है वो आपको भी मारेगा, वो आपको भी खा जाएगा। आज इन तरीकों के द्वारा हजारों जो अपनी बहनें हैं उनको दुख पहुंचा है, कल आपको भी पहुंचेगा। समझ पा रहे हो? क्योंकि उस बच्चे को थोड़ी ना परेशानी होगी जिसके नंबर कम बनते हैं। अगर उसका सिलेक्शन नहीं हुआ कोई दिक्कत नहीं है। अब इतनी सारी बच्चियां क्यों रो रही हैं? वो इसलिए रो रही हैं कि वो सिलेक्शन के हकदार थी, उनका सिलेक्शन होना चाहिए था, लेकिन नहीं हुआ। ऐसे ही एसआई के पेपर में भी होगा, मेल के पेपर में भी होगा। अभी समय है, समय से पहले आवाज़ को उठा लीजिएगा, अपने आप को बुलंद कर लीजिएगा, तो आगे कुछ हो सकता है। अगर आप आवाज़ नहीं उठा पाए, अगर आप अपने हक की लड़ाई नहीं लड़ पाए तो नहीं होगा। आप क्या सोचते हैं कि भी आप लाइब्रेरी में बैठ के एक मैसेज करके और दूसरे लोग ही आपके लिए लड़ाई लड़ेंगे? कायर हो क्या तुम लोग? बुज़दिल हो? जो दूसरों के कंधों पर सोचते हैं कि दूसरे कुछ करेंगे तो हो जाएगा, नहीं तो नहीं होगा। लाइब्रेरी में बैठ के पढ़ना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन जब आँच करियर के ऊपर आए, अन्याय के शोषण हो रहा हो, चीज़ें गलत डायरेक्शन में जा रहे हो, तो बच्चा बाहर निकलना पड़ेगा आपको। आप ये नहीं सोच सकते दूसरे अपने आप कर लेंगे, कोई नहीं करेगा अपने आप। खुद बाहर निकलिएगा। हर फेसबुक पे, स्टेटस पे, व्हाट्सएप पे, हर जगह लगाइएगा कि ये चीज़ें गलत हो रही हैं। और जो गलत का साथ देगा ना, गलत का साथ देगा, आज वही गलती एक दिन उसको भी खाएगी, पक्की बात है। क्योंकि अब ये एक रूल बन जाएगा और फिर उसके बाद आप करते रहना टाई टाई पाए पाए, क्या बिगड़ेगा? कुछ नहीं बिगड़ेगा, है ना। तो अभी अभी आपके पास मौका है, मेल कांस्टेबल में भी ये सब होगा, आपका एसआई में भी सब होगा, आगे भी सब होगा। तो इसलिए बच्चा अपने हकों की लड़ाई लड़ो, क्योंकि ये ना चीज़ें बार बार नहीं आती हैं। मैं अपने आप को बार बार स्पष्ट मैंने पहले भी कर दिया था, अब भी फिर भी कर रहा हूँ मैं। नॉर्मलाइजेशन अगर हो तो इसका क्राइटेरिया फिक्स हो, ये बता जाए कि भी किसका कितना हुआ, ताकि बच्चे को शांति मिले, बच्चे को पता लगे हाँ उसके अंदर कुछ कमियां रह गई थी। अब ये थोड़ी ना बिना बताए हुए कुछ भी आप कर दोगे। और पहली बात तो ये नॉर्मलाइजेशन होने वाला फंडे को ही दूर किया जाना चाहिए, इसको ख़त्म करना चाहिए, नहीं तो इसमें पंगा रहेगा ही रहेगा। एक ही शिफ्ट में पेपर लिया जाए, और अगर हो नॉर्मलाइजेशन तो बच्चा उसमें क्लियर टर्म्स एंड कंडीशन सब कुछ क्लियर हो, पहले से रिवाइज्ड की इनकी आनी चाहिए ऑब्जेक्शंस की कि ये अब ठीक हो गया है। और इनको क्लियर बताना चाहिए कि भी इस कैटेगरी में इतने नंबर एक्स्ट्रा मिले हैं, इस कैटेगरी में इतने मिले हैं, उस डेट वाले के इतने कम हुए, उस डेट वाले के इतने बड़े हैं, ताकि बच्चों को भी पता लगे और उनको आ, मतलब कि ये ना हो कि उनके खिलाफ कुछ भी गलत हुआ है। मेल कांस्टेबल में ऐसा ही होगा, अभी बता रहा हूं आपको। अगर आप नहीं लड़े तो फिर आप सोचोगे रिजल्ट आने के बाद देख लेंगे, फिर कुछ नहीं होगा। एसआई के पेपर में और भी बड़ा होने वाला है घोटाला, आपको समझ नहीं आ रहा है। जिन बच्चों के पिचहत्तर बन रहे, बेहतर बन रहे, उनको लगता है कि भी वो सेफ जोन में है, पता तब लगा जब उनकी गुद्दी जाके लगेगी। और बात ये नहीं है बच्चा, अगर आपके आज बेहतर नंबर है, पिचहत्तर नंबर है, तो मैं गारंटी देता हूं बच्चा आपको कोई रोक नहीं सकता, आपको कोई भी नहीं रोक सकता, आपको नौकरी पक्का मिलेगी और वही मिलेगी जिसके आप हकदार हो। लेकिन अपने लालच में दूसरों के करियर को बर्बाद मत करो। ये मत सोचो कि भी मैं मेरा निकल जाए बाकी का देखा जाएगा, नहीं होता बच्चा, नहीं होता, वो चीज़ आपके सामने भी आएंगी। तो इसलिए सब बच्चे एक आवाज़ उठाओ कि भी नॉर्मलाइजेशन या तो ख़त्म हो या फिर इसके नियम कायदे वो तय होने चाहिए, रिवाइज्ड की पहले से आनी चाहिए ऑब्जेक्शन वाली, और रिज़ल्ट आने से पहले बता जाना चाहिए कि भी इन, इनकी इस कैटेगरी के इस डेट के नंबर कम हुए हैं, इसके ज़्यादा हुए हैं। और एसआई का पेपर आज फिर कह रहा हूँ कि भी इसमें और भी बड़ा विवाद होने वाला है। जब तेरह तारीख को पेपर हो जाएगा उसके बाद समस्याएं और बढ़ेंगी, क्योंकि ये कौन तय करेगा नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, पेपर मुश्किल था या नहीं था, कैसे था। तो इसलिए बच्चा, क्योंकि कोई छोटी मोटी पोस्ट है नहीं, अब दूसरों को ये लगता कि भी सर आपको तो ऐसा लगता कि भी अभी आप ये कैंसिल मतलब कि पेपर दोबारा करवा दो कंडक्ट, उसके बाद अपने आप कोर्स बेचोगे। भाई मेरा कोई ना तो कोर्स पेड है ना मैं बेचता हूँ, ठीक है, अभी फ़िलहाल तक कोई मैं कोर्स नहीं बेच रहा हूँ किसी भी प्रकार का, ठीक है। जो कह रहा हूँ वो आप लोगों के भलाई के लिए बोल रहा हूँ, कुछों को बुरा लगेगा लेकिन सच्चाई यही है, सच्चाई को सुनना पड़ेगा और सहन करना पड़ेगा। अगर आप भाग रहे हो तो नुकसान आपको भी होगा, भागने से काम नहीं चलने वाला है, रुकने से काम चलेगा। तो इसलिए सारे यूट्यूबर से, सारे टीचर से मेरी यही रिक्वेस्ट है कि भाई अब तो बाहर आ जाओ, ठीक है, अब तो बता दो, अब तो गाइड कर दो इन बच्चों को, अब तो आगे बढ़ो बच्चों के साथ कि भाई क्या करना चाहिए। और दूसरी बात, ट्विटर से कुछ नहीं होने वाला है, ट्विटर अभियान से मैं फिर कह रहा हूँ कुछ नहीं होने वाला। क्या हो जाएगा ट्विटर अभियान से, है ना? एक आगे पीछे ट्विटर अभियान करेंगे, ट्विटर अभियान करेंगे, मतलब भाई ट्विटर अभियान करो, बहुत सारे कितने सारे बच्चों के मैसेज आते हैं सर ट्विटर, भाई साहब ट्विटर अभियान से कुछ भी नहीं होगा। सब टीचर्स, मैं ये कह रहा हूँ कि भी सब टीचर्स एक बार मिलके एक रूल्स बनाए, एक मतलब कि एक प्लानिंग करे कि भी कैसे क्या करना चाहिए और सबको साथ आना चाहिए इस प्लानिंग में, ताकि बच्चों के जो हक की लड़ाई है वो अच्छे से लड़ी जा सके। अगर आप लोग ही नहीं आओगे तो फिर वही बात है, क्या कहा जा सकता है। तो सारे के सारे जो भी टीचर्स हैं, जो भी यूट्यूबर्स हैं, चाहे वो ऑनलाइन वाला चाहे वो ऑफलाइन है, आप बाहर आइएगा, बच्चों को गाइड कीजिएगा। आपके अभी मार्गदर्शन की इन बच्चों को ज़रूरत है, इनको नहीं पता कैसे क्या करना है कैसे नहीं करना है। और अगर क्योंकि देखो आज सोशल मीडिया का ज़माना है और हमारे को अब न्यूज़ न्यूज़ पेपर इनकी ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि हम सब इतने बड़े हो चुके हैं हमारे चैनल्स वगैरह कि भी जो ये न्यूज़ वा, वाले हैं इनसे तो ज़्यादा हम हम ही मतलब कि चीज़ों को वहाँ तक पहुँचा देते हैं कि क्या मुद्दा है। तो इसलिए आपके पास सारी चीज़ें हैं, सब कुछ है, ताकत है, सब कुछ है, बच्चे हैं आपके साथ, आप सोशल मीडिया आपके पास है, सारी चीज़ें बच सर। तो आप एक बार बाहर आइएगा, बच्चों को गाइड कीजिएगा और सब यूट्यूबर्स से अनुरोध है कि भी एक बार मिल के एक बड़ा अभियान करें ताकि बच्चों की हकों की लड़ाई लड़ सकें। और बच्चों आप मुझे एसएमएस करके बताइएगा कि आप सहमत हैं या नहीं हैं। ट्विटर अभियान में तो देखो मैं सहमत नहीं हूँ, हालाँकि अगर ट्विटर अभियान करते हैं तो मैं सपोर्ट करूँगा, बिल्कुल पूरा सपोर्ट करूँगा जैसे कहोगे, लेकिन मुझे नहीं लगता उससे कोई फ़ायदा होने वाला है, है ना। कोई एक अच्छी स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी ताकि HSSC चीज़ों को चेंज कर सके। एक दिन के ट्विटर, एक तो हरियाणा वाले बच्चों को इतना पता ही नहीं है ट्विटर का, पचास हज़ार ट्वीट होते उससे क्या होगा, कुछ नहीं होगा। तो इसलिए अच्छा है वो काम कीजिएगा जिससे रिजल्ट आए। तो आप मुझे एक बार कमेंट करके ज़रूर बताओ बच्चा कि भी क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। उसके बाद मैं बिल्कुल तैयार हूँ, पहले भी मैं बता चुका हूँ, आज भी कि मैं बिल्कुल ये चाहता हूँ कि भी आपका नॉर्मलाइजेशन हो। दूसरा, अगर नहीं, नॉर्मलाइजेशन ख़त्म होना चाहिए, अगर नॉर्मलाइजेशन हो तो उसकी टर्म्स एंड कंडीशन क्लियर होनी चाहिए, रिवाइज्ड की आपकी पहले आनी चाहिए। एसआई का पेपर में जो आगे घपला होने वाला, जो विवाद होने वाला है, उसको अगर पहले निपटा लिया जाए, एक तारीख को एक पेपर हो जाए सभी बच्चों का, तो वो मैं चाहता हूँ वो अच्छा होगा। हालाँकि मुझे नहीं लगता होगा या नहीं होगा, लेकिन जो बात गलत है गलत है, सही है सही, वो तो कहते ही रहेंगे, है ना। मेल कांस्टेबल में भी वही सब कुछ होने वाला है। तो बच्चा अभी टाइम है, उठिएगा, अपने हकों की लड़ाई लड़िएगा और आगे बढ़िएगा। मैं आपके साथ हूँ बिल्कुल तन मन धन से, जैसा कहोगे, जैसा जो भी प्लानिंग होगा, मैं हर जगह पहुँच जाऊँगा।